हेलो दोस्तों केसे हुआ आप सभी लोग तो आज कुरें मैं आपको A4 Royal Pass के week 4 के सारे missions detail में explain करूँगा और easy tips और tricks बता हूँगा जिससे आपके missions चल चल दी complete हो जाएंगे तो अगर आपने पुराने वीडियो नहीं देखे तो वो ज़रूर चेक आउट करना तो first mission है 100 RP points के लिए elite pick up compensator in 5 matches in classic mode तो दोस्तो आप देख सकते हो इने compensators कहते हैं तो दोस्तो हमें total 5 match में उठाने हैं पर अगर दोस्तो आप ये तीनो एक ही match में उठा लेते हो मतलब different type के AR ये देख सकते हो तो फिर आपके mission के अंदर 1 match में 3 count होंगे तो आपका ये mission 2 match में हो जाएगा फिर next mission है 100 RP points के लिए elite eliminate one enemy within 60 seconds of landing in classic mode तो दोस्तो हमें classic mode के अंदर कहलना है rank हो या unrank और उतरते ही 1 minute के अंदर हमें दोस्तो एक enemy को finish करना है जैसे आप finish कर दोगे ये mission हो जाएगा फिर next mission है इस card के लिए pick up spec nash level 3 helmet 2 times in classic mode तो level 3 का helmet हमें दोस्तो ये दो बार उटाना है classic mode में rank या unrank फिर ये भी mission अपना हो जाएगा फिर next mission है 60 RP points के लिए और ये repeatable है मतलब आप जैसे बिजयामा ये PUBG mobile को खेलते रहोगे classic mode unrank matches arena तो वेसे वेसे minutes add होंगे और आपको दोस्तो ये points मिलते जाएगे फिर next mission है 150 RP points के लिए और ये friend boost है मतलब दोस्तो अगर आप आपके ये mission जो दिया है ये royal pass के friend के साथ करोगे तो उसने भी किया तो भी आपके इसमें या add हो जाएगा 0 by 10 में आपने किया तो उसके इसमें eliminate 10 enemies with SMG in irangle in classic mode तो दोस्तो हमें 10 enemies मारने है SMG gun से जो के आप ये देख सकते हो और वो भी irangle map के अंदर तो आप दोस्तो irangle खेले rank ये unrank mode में और 10 enemies मारे फिर next mission है 60 RP points के लिए और ये friend bonus है मतलब अगर आप ये mission आपके royal pass के दोस्त के साथ करोगे तो extra RP points मिलेंगे finish 3 times in the top 3 in classic mode with friends दोस्तों आपने in game के दोस्तों के साथ खेलो और top 3 आना है बस 3 बार तो इस कीज़े trick रहेगी लिविक map लिविक के आप नूसा में खेलो जल्दी हो जाएगा फिर next mission है 60 RP points के लिए eliminate players with the pen 2 times with teammates in classic mode तो दोस्तों pen से 2 enemies मारने है classic mode में rank या unrank और team boost लगा है squad के अंदर के लिए squad ने किसने भी किया तो भी आपका mission हो जाएगा फिर next mission है 60 RP points के लिए obtain 50 contribution points during the clan battle event दोस्तों clan के अंदर अगर आप join हो तो clan battle event स्टार्ट होने वाला है या फिर हो भी गया होगा आप देख सकते हो तो दोस्तों आपको इसके अंदर बस दोस्तों जो भी mission का है मतलब आपके clan के member के साथ दोस्तों आप classic खेलो अरिना के लो कुछ points देख सकते हैसे आपको यह मिलेंगे तो आप जैसे यह complete कर लोगे तो यह mission हो जाएगा या फिर इसको पर मैंने वीडियो बनाई है तो आपक लखो 14 या फिर उसे ज्यादा एनिमीज मारने तो टोटल 14 अगर आप एनिमीज मार देते हो तो यह mission आपका हो जाएगा फिर next mission है week 4 only log into the game on a total of 3 days तो दोस्तों week 4 में बस 3 दिन game को open करना है फिर यह भी mission हो जाएगा फिर next है 30 RP points के लिए eliminate one enemy with pistol in any mode तो पिस्तोल से देख सकतो इन में से कौन से पिस्तोल से एक enemy मारना है कौन से भी mode में rank के अंदर कर सकते हो unrank या फिर अरिना में next है gift और gift back BP to 3 different friends तो हमें दोस्तो BP send करना है अपने in game के दोस्तों को तो आप क्या करना है main screen पर आना है friend list पर click करके आपके एक दोस्त के उपर click करो तो आपको यह इसे BP जैसे दिखाई देगा तो अगर यह दिखाई दे तो यह बस click करके send कर दो total 3 different दोस्तों को यह से करना ह दो देशी दो फोर्ड होगे यह भी mission हो जाएगा तो guys यह थे week 4 के missions a for royal pass किये तो मैं next week के missions के वीडियो के साथ मीलूँगा तो इसलिए अब चैनल को subscribe करके रखे और thanks for watching